मोदी सरकार के आज एक ऐसे मंत्री की कहानी आपको बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपना पदभार अपने कैबिनेट में, मतलब अपने मंत्रालय का पदभार संभालते ही उन्होंने 21 बार ओम श्री राम लिखा। आप जब हम आपसे पूछेंगे कि वो मंत्री कौन हो सकता है तो शायद आपके जहन में यही आएगा कि वो शायद बीजेपी से जुड़ा हुआ नेता हो सकता है कोई। लेकिन मोदी सरकार का एक ऐसा मंत्री जिसका बीजेपी से कोई कनेक्शन नहीं था, सिर्फ गठबंधन में उसकी पार्टी बीजेपी के साथ यानी एनडीए का हिस्सा है, और फिर भी उसने 21 बार ओम श्री राम का नाम लिखा और तब उसने अपने पदभार ग्रहण करने वाली फाइल पर हस्ताक्षर किए। उसके बाद उसने अपने विभाग की पहली फाइल पर साइन किया। हम जिसकी बात करने जा रहे हैं उनका नाम है Kinjarapu Ram Mohan Naidu. तेलुगु देशम पार्टी यानी कि चंद्रबाबू नायडू की जो पार्टी है टीडीपी, उसके वो सांसद हैं। श्रीकाकुलम से जीत कर आए हैं और आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि उनके पिता के नाम भी एक बहुत अनोखा रिकॉर्ड रहा है। उनकी पूरी फैमिली मतलब शुद्ध रूप से हिंदू रही है और भगवान राम की, की भक्त रही है। उनके पिता येरेन नायडू भी बहुत बड़े टीडीपी के लीडर माने जाते थे और चंद्रबाबू नायडू के बहुत करीबी माने जाते थे। येरेन नायडू के नाम एक रिकॉर्ड था, सबसे कम उम्र में मंत्री बनने का रिकॉर्ड, और ठीक यही रिकॉर्ड राम मोहन नायडू ने भी अपने साथ कायम किया है। राम मोहन नायडू का रिकॉर्ड क्या है हम जरा बता देते हैं आपको। सिर्फ 36 साल उनकी उम्र है। 18 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तासी को वो जन्म, उनका जन्म हुआ था और सिर्फ 36 साल की उम्र में वो कैबिनेट मिनिस्टर बन गए और उन्हें मोदी सरकार में बहुत अहम मंत्रालय मिला है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय। और नागरिक उड्डयन मंत्रालय में जब वो पदभार ग्रहण कर रहे थे, उनके भाषण को सुनकर, जो मोदी सरकार का एक वक्त नारा था कि हम हवाई चप्पल वाले को हवाई जहाज में बैठे हुए देखना चाहते हैं, उनका यानी कि जो राम मोहन नायडू का जो पहला फैसला था, जब जो पहला भाषण उन्होंने दिया, एक बार फिर से भारत के लोगों में, गरीबों में यह विश्वास उन्होंने जगाया कि जो हवाई चप्पल में चलने वाले लोग हैं उनको हम हवाई जहाज में बिठाएंगे। अब यह विश्वास कैसे जगाया, इसकी जरा डिटेल समझते हैं। उन्होंने कहा कि मैं महसूस कर रहा हूं कि इन दिनों जो एरोप्लेन्स का मतलब हवाई जहाज का किराया है उसमें बेतहाशा बढ़ोतरी हो रही है, उसमें जमीन आसमान का फर्क आ रहा है और इसी वजह से वो चाहते हैं कि सबसे पहला काम वो इस पर करें। राम मोहन नायडू के नाम बहुत सारे और भी रिकॉर्ड्स हैं, जैसे कि उन्हें संसद रत्न से सम्मानित किया गया साल 2020 में, सबसे कम उम्र में वो सांसद भी बने श्रीकाकुलम से। अपने पिता के निधन के बाद, जब उनके पिता येरन नायडू की मौत हो गई थी सड़क हादसे में, उसके बाद से वो लगातार चुनाव जीतते रहे। वो ऑस्ट्रेलिया से उन्होंने पढ़ाई की, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की। उसके बाद सिंगापुर में वो जॉब, उन्होंने एमबीए भी किया, फिर सिंगापुर में जॉब कर रहे थे, अच्छा खासा, अच्छी खासी कंपनी उन्होंने स्टैब्लिश कर ली थी। और लेकिन उसके बाद जब उनके पिता की डेथ हो गई, उनके पिता के डेथ होने के बाद उन्हें वापस भारत लौटना पड़ा और उस विरासत को संभालना पड़ा। उनके पिता चंद्रबाबू नायडू की सरकार में मंत्री रह चुके थे, उनके पास बहुत सारी जिम्मेदारियां थी, युवा, खेलकूद, और इसके साथ साथ बहुत फेमस भी हैं राम मोहन नायडू, क्योंकि साल 2021 में जब उनकी बेटी पैदा हुई तो पहली बार उन्होंने पैटर्निटी लीव ली थी मंत्री होते हुए, और उस समय आंध्र प्रदेश में बहुत उनके नाम की चर्चा हुई थी। तब यह कहा गया था, जो अपनी कंपनी में उन्होंने ली थी, तब यह कहा गया था कि मतलब जो एक लिंग का भेदभाव था वो मिटाने की उन्होंने कोशिश की थी। जब एक मंत्री लेवल का आदमी जो पहले मिनिस्टर रह चुका है, जो कि ऊपर से वो टीडीपी के महासचिव भी हैं, चंद्रबाबू नायडू के बाद पार्टी में वो दूसरे अहम नेता माने जाते हैं। और चंद्रबाबू नायडू अपने दिल्ली दौरे के दौरान जब भी आते हैं तो वो राममोहन नायडू को लेकर ही आते हैं, Kinjarapu Ram Mohan Naidu के साथ ही आते हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि जब ये समन्वय कोऑर्डिनेशन हो रहा था बीजेपी के साथ गठबंधन का, तो हर बैठक में जैसे कि चंद्रबाबू नायडू मौजूद होते थे तो वहां पर राम मोहन नायडू भी मौजूद होते थे। ये उनकी खासियत है। एक बार फिर से उन्हें नागरिक उड्डयन का जब मंत्रा, नागरिक उड्डयन मंत्रालय मिला तो मोदी सरकार की जो पॉलिसी थी कि एक युवा को बनाकर कुछ अनोखा काम किया जाए, मंत्री बनाकर कुछ अनोखा काम किया जाए, उसमें कहा जा रहा है कि उसी कोशिश के तहत टीडीपी को और राम मोहन नायडू को चुना गया नागरिक उड्डयन मंत्रालय के लिए, क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया जब नागरिक उड्डयन मंत्रालय संभालने के लिए आए थे तब वो भी मतलब 45 साल के आसपास हुआ करते थे। और अब Kinjarapu Ram Mohan Naidu को उस जगह पर बिठाकर एक बार फिर से एक युवा, क्योंकि आप देखिए अनुराग ठाकुर को बाहर किया गया, ज्योतिरादित्य सिंधिया के कद को छोटा किया गया, तो एक युवा की जरूरत थी, उसको पूरा करने का काम, उसके उसको पूरा करने की जिम्मेदारी किंजरप्पा राम मोहन नायडू को दी गई है। टीडीपी के एक और सांसद हैं पेम्मासानी, जो कि सबसे ज्यादा पैसे वाले मंत्री बने हैं, मतलब कि 5700 करोड़ से ज्यादा की उनकी संपत्ति है। तो दो लोगों को मौका दिया गया। हालांकि पेन्नासामी पेम्मासानी भी टीडीपी में बहुत सीनियर लीडर हैं, चंद्रबाबू नायडू के करीबी हैं और उनके पास, जैसे कि हमने आपको बताया, करोड़ों के मालिक हैं वो, लेकिन उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा मिला और किंजरप्पा राम मोहन नायडू को कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा दिया गया, क्योंकि वो एक बार तो संसद रत्न से सम्मानित हो चुके हैं, उनके कामकाज, संसद में उपस्थिति और जो सांसद को जो फंड मिलता है उसको खर्च करने में शत प्रतिशत का रिकॉर्ड रहा है उनका, इस वजह से। तो ऐसे सांसद के लिए, ऐसे मिनिस्टर के लिए आप क्या कहेंगे जो शपथ ग्रहण से पहले सबसे पहले सबसे पहले तो भगवान श्री राम का नाम लिखता है और वो भी 21 बार, उसके बाद वो अपने पदभार ग्रहण करने वाली फाइल पर सिग्नेचर करता है। ऐसे सांसद के लिए आप क्या कहेंगे, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।